सबी किसान साथियों को नमस्कार कौसिक और ठीकल्चर फारम पे आप सबी का अर्दिक स्वागता भी नतन करते हैं मैं दीपक कौसिक आज आपको कल्टिवेशन की वीडियो दिखा रहा हूं यह देखे किसान साथियों जो किसान भाई है उन्होंने बैड बना दिये हैं कमेंट करके बताए कि इतने जो गहरे बैड है इतने कलोज बैड हैं इसको पर कौन सी सबजी लगेगी आप अपना गैस करें कमेंट करके जरूर बताएं और इधर कीन बैड पे मल्चिंग कर दी है यह देखिए मल्चिंग भिछा दी है hole से hole की दूरी 1 feet है और beech में भी 1 feet है एक भाई एक का hole है और जो beech में space है वो बिलकल 1-5 feet का है चलने तक का है सरफ चल सकते हैं आप मल्चिंग को ढकने में भी परेशानी है मिट्टी बिलकल कम मिल रही है बिलकल close bed है क्लोज और कल्टिवेशन बाईयो किसान साथियो सेम है एक बैड पे दो ड्रीप लाइन है और दो फिट का चोड़ा बैड है और तीन फिट की चोड़ी मल्चिंग है इसके उपर वन मीटर वाली और डबल होल है और इस पे दो लाइन सबजी के लगेगी जो किसान साथियो इसके ती से जड़े है जरूर कमेंट करें कि इसमें कौन सी सबजे लगेगी और कैसे लगेगी और किसान साथियो इसमें एक ये जो लाइन है ये सागवान का प्लांटेशन है ये देखिए इस पे हर 15-15 फिट पे एक लाइन में सागवान के पोदे हैं इसमें भी आप कमेंट करके जरूर बताएं कि इसमें मल्चिंग लगानी चाहिए कि नहीं लगानी चाहिए अगर लगानी चाहिए तो प्लांट जहां पर आता है वहां कैसे मैनेज किया जाए आप जरूर कमेंट करके बताएं और वीडियो को सेर जरूर करें जो नए किसान साथी है उनको जरूर सीखने को मिलेगा कल्टिवेशन कैसे करते हैं ड्रीप बैड और मल्चिंग और इसको उपर फसल कैसे लगाते हैं यह पूरा आपको देखने को समझने को मिलेगा वीडियो को सेर जरूर करें और जो साथी नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें जो भाई फेस्बुक पे देख रहे हैं वो पेज को जरूर फोलो करें कोसी कोटिकलचर फारम फेस्बुक पे पेज है और आप जरूर कमेंट करके बताएं कि इतने कलोज बैड के अंद